Hairfall एक आम समस्या हो गई है। पोल्यूशन एंड स्ट्रेस का जो असर है वो हमारे बालों पर भी हमें दिखता है एंड उसकी वजह से हमारे बाल कमज़ोर होकर टूटने लगते हैं एंड साथ ही नए बालों की ग्रोथ नहीं होती है। Hairfall की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए फ्रेंड आज की इस वीडियो में मैं आपको ऐसा अमेजिंग सा इंग्रेडिएंट शेयर करने वाली हूँ, ऐसा घरेलू उपाय शेयर करने वाली हूँ जिसकी वजह से आपकी hairfall की समस्या तो दूर होगी एंड साथ ही आपके बालों की ग्रोथ भी होना स्टार्ट होगी, नए बाल भी उगेंगे। तो इसे बनाने के लिए हमें सबसे पहला चाहिए होगा अनार के पत्ते। जी हाँ फ्रेंड, अनार के पत्ते हमारे बालों के लिए एक चमत्कारक होता है। ये हमारे बालों के लिए बहुत ही अमेजिंग मैजिकल वर्क करता है। अनार के पत्ते का रस हमारे बालों के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद माना जाता है। अगर आप कई सारे प्राकृतिक या नेचुरल उपाय अपने बालों के लिए करके थक चुके हो एंड उसका असर कोई आपको नहीं दिख रहा है तो आप अनार के पत्तों का रस आप अपने बालों की समस्याओं को दूर करने के लिए कर सकते हो। तो फ्रेंड, इसे आपको यूज़ कैसे करना है तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी। आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। इसे आप दो तीन तरीक़ों से यूज़ में ले सकते हो। तो सबसे पहले आप अनार के कुछ पत्ते को ले लीजिए एंड उसे अच्छे से वॉश कर लीजिए। इसे अच्छे से वॉश करने के बाद में अब आपको क्या करना है, इसे आप नॉर्मल जिस तरीके से क्रश करते हो उसी तरीके से आपको क्रश करना है। अगर आप चाहे तो मिक्सी का भी यूज़ में ले सकते हो। आप इसको थोड़ा सा पानी ऐड करके उसे अच्छे से क्रश कर लीजिए, महीन सा पेस्ट तैयार कर लीजिए। वैसे भी अनार जो होता है हमारी पूरी बॉडी के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। इसके छिलकों का पेस्ट बना के अगर आप अपने बालों में अप्लाई करते हो तो आपके बाल सिल्की शाइनी एंड स्मूथ बनते हैं एंड साथ ही अगर आप स्कैल्प में अप्लाई करते हो तो आपके बालों की ग्रोथ होती है। ये हमारे बालों के लिए जितना फ़ायदेमंद है उतना ही हमारे फेस के लिए भी फ़ायदेमंद होता है। हमारे फेस की भी जितनी प्रॉब्लम्स होती है वो सारी इसे लगाने से दूर हो जाती है। सो, पेस्ट बनाने के बाद में मैंने जो है इसे अच्छे से छलनी से छान लिया है। सो गाइस, अब हमारा ये अनार के पत्तों का जो रस है वो रेडी हो गया है। आप चाहे तो इसमें हल्का सा डिस्टिल वाटर जो होता है वो हल्का सा इसमें आप ऐड कर सकते हो। ये क्योंकि इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है, इतना ज़्यादा इफ़ेक्टिव होता है हमारे बालों के लिए, अगर आप इसमें हल्का सा पानी ऐड कर दोगे तो भी इसमें कोई फ़र्क नहीं दिखेगा। आप ऐड करना चाहते हो तो कर सकते हो, अदरवाइज़ आप इसे केवल अनार के रस को डायरेक्टली भी अप्लाई कर सकते हो। तो अब मैं आपको बताती हूँ कि आपको इसे किस तरीके से आप इसे यूज़ में ले सकते हो। इसे आप ना तीन तरीक़ों से आप अपने बालों के लिए यूज़ में ले सकते हो। फर्स्ट तो यह है कि आप इसे डायरेक्टली कॉटन की हेल्प से या फिंगर टिप की हेल्प से डायरेक्टली अपने स्कैल्प में अप्लाई कर लो एंड हेयर वॉश से दो घंटे पहले आप इसे अप्लाई कीजिए एंड उसके बाद में आप हेयर वॉश कर लीजिए। आप इसे ऑयलिंग वाले hairs में भी अप्लाई कर सकते हो और ऑयलिंग स्कैल्प में भी अप्लाई कर सकते हो, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होता है। तो ये ऑयलिंग वाले स्कैल्प में भी उतना ही इफ़ेक्ट दिखाएगा जितना विदाउट ऑयलिंग वाले स्कैल्प में।
तो फर्स्ट तरीका तो ये हो गया कि आप इसे डायरेक्ट ही अपने स्कैल्प में कॉटन की हेल्प से अप्लाई कर लीजिए एंड अप्लाई करने के बाद में हल्के हाथों से मसाज कर लीजिए, बन बना लीजिए, फिर दो घंटे ऐसे ही छोड़ के हेयर वॉश कर लीजिए। सेकंड मेथड ये है कि आप इसमें थोड़ा सा कोकोनट ऑयल ऐड करके भी आप अपने स्कैल्प में अप्लाई कर सकते हो। DIY home made natural oil की तरह भी आप इसे यूज़ में ले सकते हो। तो आप इसमें थोड़ा सा कोकोनट ऑयल ऐड करके अपने पूरे स्कैल्प में अच्छे से मसाज कीजिए, फिर उसके बाद में आप दो घंटे बाद में हेयर वॉश कर लीजिए, आपको काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलने वाला है। एंड थर्ड मेथड ये है कि आप कोई भी हेयर पैक यूज़ में ले रहे हो या हीना हो गया, आंवला पाउडर हो गया, तो उसमें इसका रस ऐड करके आप अपने बालों में अप्लाई कीजिए, आपको काफ़ी ज़्यादा इफ़ेक्टिव रिजल्ट मिलने वाला है गाइस। आपको एक ही बार के यूज़ में आपको बहुत ही अच्छा अमेजिंग रिजल्ट मिलने वाला है। आपको इसे फ्रेश ही बनाना पड़ेगा। आप इसे अगर स्टोर करके रखना चाहते हो तो वन वीक के लिए आप स्टोर करके रख सकते हो। वन वीक में आप दो बार इस्तेमाल कीजिए, इसका काफ़ी अमेजिंग रिजल्ट मिलने वाले हैं। सो सो फ्रेंड, देखा आपने केवल अनार के पत्तों का रस आप बालों में इस्तेमाल करने से या आपके बालों की जितनी भी प्रॉब्लम्स होंगी वो सारी दूर हो जाएंगी, आपके बालों की ग्रोथ होना स्टार्ट होगी, सिल्की शाइनी स्मूथ बाल मिलेंगे एंड नए बाल उगेंगे।
गाइस।
सो फ्रेंड, यही था मेरा वीडियो। I hope आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो इसे लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना ताकि मेरे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.